हालाँकि रन नहीं वहाँ पर मिलेंगे। टोटल रन गति वहाँ पर बनती हुई जबकि ज़ीरो पर एक गेंद के बाद। और डाउन द ग्राउंड कदमों का इस्तेमाल किया, गैप में गेंद खिला कवर पर एक फील्डिंग बेहतरीन करने का प्रयास, लेकिन एक्स्ट्रा कवर सीमा रेखा से गेंद बाहर निकलती हुई चार रन के लिए। हालाँकि पहले प्रयास में लगा कि रोक पाएँगे, लेकिन जब तक गेंद उनके बिल्कुल आगे निकल जाती, चार रन के साथ खाता खोला मैदान पर और टीम का टोटल स्कोर मैदान पर पहुँचा जबकि चार पर। पहली गेंद रिवर्स का प्रयास ज़रूर किया था, उसके बाद बिल्कुल कदमों का इस्तेमाल किया, कुछ अलग करने का प्रयास मैदान पर। विराज तेंदुलकर जो कि स्कोरिंग का काम करते हुए, अब विघ्नेश साथ साथ युवराज, राकेश और मनोज, ये हमारे करीबी से कैमरामैन की कुछ भूमिका में, कुछ डिजिटल स्कोरर की भूमिका में, ये सभी कार्य करते हैं हमारे साथ आज के इस दिन पर। लगातार ये हमारे साथ रहेंगे आखिर तक। सभी को भाई धन्यवाद, क्योंकि कैमरामैन की भूमिका में बहुत अच्छा काम राकेश का, साथ साथ विघ्नेश का भी। और रिवर्स मारने का प्रयास, गेंद लगी स्टंप को और पहला विकेट निकला। एक विकेट चार पर यह हालात मैदान पर तीन गेंद के बाद, मतलब पहली गेंद पर रिवर्स चूके, उसके बाद कदमों का इस्तेमाल किया, लेकिन फिर से रिवर्स मारने का प्रयास किया और शायद पहला विकेट निकला चार रन पर। इस वक्त मैदान पर भुईपाल ब्लास्टर जो की टीम इस वक्त पहले बैटिंग करती हुई, बिल्कुल बॉलिंग करती हुई मैदान पर, और उसके साथ वालपेश्वर शिरोडा टीम मैदान पर इस वक्त। और थोड़ी सी गेंद को आगे किया, ऑन साइड पर मारने का जरूर प्रयास किया था वहाँ पर, बल्ले के निचले हिस्से पर लगी है, लड़खड़ाती शॉर्ट लेग पर चली गई और खिलाड़ी जब तक मौजूद होता बिल्कुल अंपायर के पास से गेंद को उठा पाता, पहला रन निकला इस ओवर में, मतलब इस बल्लेबाज के रूप में एक रन के साथ अब सूरज मैदान पर रहेगा, जबकि इस वक्त नॉन स्ट्राइक पर और स्ट्राइक पर रहेगा इस मैच में, जबकि अनिकेत मैदान में। वापस खेल चलता हुआ काफी दर्शक इस मैच का आनंद लेते हुए।
और इस बार और पिच गेंद हवा में शॉट मिड विकेट पर गेंद और बिल्कुल गेंद वन बाउंड सीमा रेखा के लगभग बाहर निकलती हुई चार नो के लिए। एक अच्छा प्रयास फील्डर का, लेकिन आखिरकार प्रयास रहा मैदान पर और इस चौवे के साथ टोटल रन गति मैदान पर पहुँची, जबकि नौ पर, जिसमें कि दो चौवे शामिल इस मैच में। अनिकेत ने चौवे के साथ खाता खोला मैदान पर, अनूप चौवे के साथ खाता खोला, उसके बाद एक रिवर्स मारने का प्रयास और अपने ऊपर संकट लेता हुआ विकेट निकला उनका। लेकिन उसके बाद ये बाहरी संभालने का प्रयास करते हुए अनिकेत और सूरज की जोड़ी इस मैच में लगातार अच्छी जो कि इस वक्त खेल मैदान पर वापस खेल बनता हुआ। और फिर से सीधे बल्ले से ऑफ ड्राइव का एक अच्छा शॉट मैदान पर हवा में रखा गेंद को स्वीप, पता था कि स्वीप पार करना है सर्कल के खिलाड़ी को और उसको पार करने के बाद निकली गेंद वन बाउंस चार, मतलब तीसरा चौवा इस ओवर का और टोटल स्कोर एक ओवर समाप्त मैदान पर और कुल मिलाकर बनता हुआ मैच में तेरह पर पहुँचा एक विकेट के नुकसान पर। हाँ, धन्यवाद। भुईपाल टीम ने पहले टॉस जीता मैदान पर और निर्णय लिया गेंदबाजी करने का। उसके जवाब में जो कि इस वक्त वालपेश्वर शिरोडा टीम का इस वक्त जो कि बैटिंग करती इस मैदान पर। लेकिन चलिए अब और एक गेंदबाज जो कि मिलेगा इस मैदान पर वापस में, क्योंकि छह ओवर का मैच मैदान पर दो ओवर पावर प्ले के और दूसरा पावर प्ले का ओवर लेकर नानू जो कि जोरे मैदान पर। बिल्कुल हमारे साथ गौरव की पूरी टीम और गौरव की पूरी टीम के जो कि जो कि युवा लड़के हमारे साथ जो कि जुड़े रहेंगे, राकेश साथ साथ युवराज, उसके साथ विघ्नेश और और मनोज ऑनलाइन स्कोरर जो कि उनका सभी का हार्दिक स्वागत। भाई इनके लिए भी हम हमेशा तालियाँ बजाते हैं, लेकिन यहाँ से बिल्कुल धन्यवाद। हर एक क्षण आपको बिल्कुल अच्छा दिख रहा है, उनका कारण शायद ये रहेंगे। फुल टॉस गेंद हल्के हाथ से ऑन साइड पर खेला गया, लॉन्ग ऑन पर गेंद निकली, पहला रन बहुत तेज निकला। हालाँकि खुद लॉन्ग ऑन के खिलाड़ी दौड़कर जरूर गए, एक रन निकलते हुआ और एक रन के साथ रन गति मैदान पर पहुँची। मैच में टोटल स्कोर इस वक्त चौदह पर। अब स्ट्राइक पर रहेंगे अनिकेत। इस वक्त बैक टू बैक दो चौवे मार चुके हैं, हैट्रिक चौवे का शायद मौका रहेगा अनिकेत को। और अनिकेत एक गुणवान खिलाड़ी मैदान पर स्ट्राइक पर इस वक्त सामने से रोकना पड़ेगा इस खिलाड़ी को, क्योंकि लगातार दो जो गेंदों पर दो चौवे हैट्रिक का मौका रहेगा।
और इनसाइड आउट कवर पर खेला, हवा में गेंद ज़रूर है और गेंद जाएगी उतनी दूर जितना कि चाहिए उनको, लगभग चार रन मैदान पर। एक अच्छा प्रयास मैदान पर कवर बाउंड्री पर, लेकिन आखिरकार प्रयास प्रयास रहा और हैट्रिक के अंक मुकम्मल करता हुआ अनिकेत अपने खाते में जोड़ता हुआ लगभग 12 रन और टीम का टोटल स्कोर इस वक्त मैच में जबकि 18 पर पहुँचा एक विकेट के नुकसान पर। हमारे साथ काफी दर्शक इस मैच का आनंद ले रहे, साथ साथ संतोष मौर्य, योगेश परब, आपका धन्यवाद इस मैच में आप लुत्फ लुत्फ उठा रहे, यूट्यूब पर यह मैच आप देख रहे हैं। एक अच्छे जो भी हमारे जो कि कमेंटेटर है, साथ साथ तुषार नाइक भी इंग्लिश कमेंटेटर गोवा राज्य के। हमारे पास बहुत कमेंटेटर है, सबकी नाम हम जरूर लेंगे। समीर पांडरे, बादल चौधरी, भूषण नाइक, संदीप पाटिल पागी, साथ साथ जो कि प्रवीण नीलेश पारसेकर। और इस बार हवा में जरूर खेला, फील्डर के हाथ में गेंद और शॉर्ट मिड विकेट पर एक थोड़ी सी खराब फील्डिंग, कैच छूटा मैदान पर और उसके बाद लगभग दो रन बनते हुए जो अनिकेत लग ही रहा था कुछ पल के लिए डेंजर हो चुका है, शायद विकेट निकला उसका, लेकिन शायद अंतिम घड़ी में कैच छूटा और कैच छूटने के बाद लगभग अनिकेत अपने नीचे लगभग चौदह पर और टीम का टोटल स्कोर मैदान पर जबकि बीस पर पहुँचा। जो कि इस मैच में इस वक्त वालपेश्वर शिरोडा टीम पहले बैटिंग कर रही मैदान में, बिल्कुल अच्छा मौका उनके लिए और शायद अनिकेत उसे वही काम करता हुआ कि शुरुआत का विकेट जरूर निकला हो, लेकिन उस बात का उनको कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि पता है कि उनको आज उनकी बैटिंग करनी है और पूरी टीम के लिए लड़ना है आज मैदान में। सामने से वापस गेंदबाज, ओ क्लीन बोल्ड मैदान पर, इस बार कोई गलती नहीं होगी, बिल्कुल मिनस्टा मुखार्ती गेंद निकले, गिल्लिया बिखरी मैदान पर और दूसरा विकेट निकला अनिकेत के रूप में। अनिकेत ने जी अपने टोटल जो कि लगभग पाँच गेंदे खेली, तीन चौवे लगाए और दो रन, मतलब चौदह रनों की एक अच्छी बैटिंग मैदान पर समाप्त मैच में। और टीम का टोटल स्कोर इस वक्त मैदान पर वालपेश्वर शिरोडा टीम पहले बैटिंग करते इस मैदान पर दो विकेट के नुकसान पर बीस यह हालत मैदान में। और बिल्कुल धन्यवाद, फिर से वापस खेल और शायद अशोक नाइक राजा सामंत भी इस मैच का आनंद उठा रहे, बिल्कुल वो भी हमारे एक अच्छे कमेंटेटर है। धन्यवाद। मच्छिंद्र सर, दो और बारह चौबीस रन, मतलब बारह रन प्रति ओवर। अमूमन कितना टोटल सामने होना चाहिए इस मतलब वाईपाई शिरोडा टीम का, ये सोच रहेगी आपकी?
अशोक सर, कितने रन बनाने पड़ेंगे इस टोटल में? कि बारह रन प्रति ओवर आप बना चुके हैं, लगभग चौबीस रन हो चुके हैं टोटल में। अभी भी चार ओवर का खेल बचा है और आठ विकेट हाथों में मच्छिंद्र सर, क्या होगा इस मैदान पर? अब नया गेंदबाज है जो कि वापस मोर्चे पर, जिसने अविनाश जी ने पहला और डाला लगभग बारह रन खर्च, तेरह रन खर्च, एक विकेट। ये लेखा जोखा इनकी बॉलिंग का अभी तक इस मैच में। फील्डिंग अब फैल चुकी है, जबकि इस वक्त अब मात्र सीमा रेखा पर खिलाड़ी तैनात ज़्यादा रहेंगे। पावर प्ले समाप्त हो चुका है, लेकिन यहाँ से आज इस जोड़ी को अच्छी बैटिंग करनी पड़ेगी मैदान पर। टोटल स्कोर इस वक्त ट्वेंटी फोर। वापस खेल, अच्छी बॉलिंग अभी तक, लेकिन मैं कहूंगा साथ साथ अच्छी बैटिंग भी। शुरुआत के ओवर में आपने अच्छी स्टार्ट दे दी मैदान में। ओह, फिर से अच्छी बॉलिंग, बिल्कुल ऑफ स्टंप के बाहर निकलती, थोड़ी सी हल्की सी कांटा बदलती गेंद और अच्छी बॉलिंग के साथ वापस मोर्चे पर। अभी तक सात गेंदें डाली इस गेंदबाज ने, अविनाश ने, और टोटल सात गेंदों पर चौदह तेरह रन खर्च किए, एक विकेट उसके खाते में। और फिर जैन हवा में शॉट, फाइन लेग सीमा रेखा से बहुत दूर गेंद, छह रन के लिए एक मौका मिला हाथ खोलने का और छक्के के साथ टोटल स्कोर में तब्दीली तीस पर पहुंचा मैच में टोटल। एक अच्छी बैटिंग मैदान पर, एक अच्छा माहौल मैदान पर, और दर्शक कल से आज भी मैदान पर गर्दी रहेगी शाम तलक, तौबा गर्दी के कुंभ मेला मैदान पर सांगेम प्रीमियम लीग का लगता हुआ इस मैच में। फिर से बल्ले पर लगी हवा में गेंद, विकेट कीपर को छकाती निकली गेंद। हालांकि फर्स्ट स्लिप के खिलाड़ी ने रन वहां पर जरूर रोके, लेकिन उनके पाले में वो गेंद नहीं थी लगी कैच लेने के लिए। हालांकि जल्दी गिर चुकी गेंद हवा में से, शायद एक रन और मिलता और एक रन के साथ इक्का दुक्का बनाने के बाद इस मैच में जो कि मैदान पर शिरोडा टीम अच्छी स्थिति में इकतीस पर पहुंचा। लगभग दस रन तो प्रति ओवर यहां से बन रहे, मतलब अंतिम अठारह गेंदों पर विकेट हाथों में बचेंगे तो लगभग चालीस पैंतालीस रन और बनाए जाए, मतलब सत्तर पचहत्तर एक एक टोटल रहेगा सामने। यहां से कुछ लग रहा है इस तरह से। ओह, बिल्कुल अच्छी गेंदबाजी, बिल्कुल अच्छी शरीर पर लगी गेंद। हालांकि फिर से एक मैडन गेंद निकलते हुए, हालांकि रन इस ओवर में जरूर खाए, दो चौवे जरूर खाए, लेकिन अच्छी वापसी मैदान पर। एक छक्का खाया इससे पहले ओवर में, दो चौवे तीन चौवे खाए, थोड़े से महंगे हुए, लेकिन मैं कहूँगा इस वक्त ठीक ठाक रहे। एक विकेट, एक आध विकेट की तलाश और करनी पड़ेगी मैच में, क्योंकि इस तरह से इस अंदाज में जो बॉलिंग कर रहे हैं बहुत खूबसूरत। लेकिन स्ट्राइक पर अब रहेगा जो कि इस मैच में विपिन, जो कि मैदान पर, और साथ इस वक्त विपिन रहेगी स्ट्राइक पर। आगे क्या गेंद को हवा में, इस बार लॉन्ग ऑन और मिड विकेट पर गेंद और बिल्कुल सीमा रेखा से दूर जाएगी और जाएगी बहुत दूर, इतनी की रहती जाएगी लगभग छह रन मैदान पर और छक्के के साथ इस तीसरे ओवर की लगभग मैदान पर तीसरे ओवर की गेंद और बिल्कुल बढ़िया शॉट और छक्के के साथ थर्टी सेवन पर पहुँचा मैच में टोटल। एक अच्छी बैटिंग मैदान पर, एक अच्छा खेल मैदान पर और टॉस हारने के बाद भी अपनी बैटिंग का मोर्चा संभालते हुए। और फिर से शॉट गेंद फिर से पुल किया और अब नहीं मौका मिलेगा। बैक टू बैक दूसरा छक्का इस खेल में। पहले ओवर के अंतिम गेंदों पर दो गेंदों पर दो चौवे लगे इस गेंदबाज के अविनाश के, लेकिन इस दूसरी स्पेल के उन अंतिम दो गेंदों पर दो छक्के मैदान पर और अविनाश थोड़ा सा खर्चीला इस मैच में। अविनाश ने लगभग तीन चौवे दो छक्के खर्च किए इस मैच में और टीम का टोटल स्कोर तीन ओवर समाप्त 43 पर पहुँचा मैच में टोटल।
कृष्ण जी, अच्छी शुरुआत मैं कहूँगा तीन ओवर के समाप्ति के बाद जिस तरह से स्कोर बोर्ड यहाँ पर आगे बढ़ा है, अच्छा स्कोर यहाँ पर खड़ा कर दिया है। बल्लेबाजों का स्टांस, खेलने का तरीका और चारों तरफ मैदान पर खेलने की क्षमता है वो काबिल तारीफ है। आगे होने वाला मुकाबला मैं फिर एक बार गुजारिश करना चाहूँगा, आजमी टाइगर ठाणे टीम के कप्तान और घुमटेश्वर मडगांव के कप्तान, आइए please join with us for toss. I kindly request both the captain.
Sir जी बिल्कुल अब लग रहा है कि टॉस जीतने के बाद जो बॉलिंग करने का निर्णय थोड़ा सा संकट में, क्योंकि शुरुआत के पहले ओवर में लगभग तिरालीस रन बिल्कुल बन चुके, दो विकेट निकल चुके हैं और बिल्कुल ये यहाँ इस तरह से अच्छा मैच मैदान पर हम पर उनकी जोड़ी आज सुजीत राणे सर साथ साथ जो कि अभिजीत जो कि तड़ेकर यहाँ पर उनकी जोड़ी आज मैदान पर कार्य करती हुई और तीसरे अंपायर की भूमिका में राजू दाभोलकर जो कि राजेंद्र दाभोलकर इस मैच में तीसरे अंपायर की भूमिका निभाते हुए हमारे साथ आज जो कि इस मैच में गौरव सावंत साथ साथ उनके उनके युवा लड़के युवराज, सबसे युवा लड़का, उसका नाम पहले लेना पड़ेगा मैं, एक अच्छा जो कि युवा लड़का युवराज, युवराज जो कि विघ्नेश साथ साथ राकेश और मनोज, ये सभी उनका हार्दिक स्वागत पहले। और इस बार और पिच गेंद फिर से हवा में गेंद और अब की बार भी जाएगी बहुत दूर मिड विकेट के ऊपर से छह रन के लिए। थोड़े से आप ऊपर करोगे ना गेंद तो यही हशर होगा। आखिरी तीन गेंदों पर लगे तीन छक्के मैदान पर और टोटल स्कोर 49 पर पहुँचा मैच में। अब शायद बातचीत हो रही है, पता है कि यहाँ से रन गति अब बढ़ रही है। पहले शुरुआत के लगभग ओवर में कुल मिलाकर सिर्फ 24 रन खर्च हुए थे और तीसरे ओवर की अगर बताऊं बात तो तीसरे ओवर में इस मैच में लगभग 19 रन खर्च किए थे मैदान पर। मतलब शायद तो अविनाश का स्पेल बहुत महँगा रहा, 32 रन खर्च किए अविनाश ने दो ओवर में। ओह, निचले हिस्से पर लगी लेग स्लिप के बगल से निकली गेंद, हालाँकि फील्डर वहाँ पर मौजूद ज़रूर है। और इसी के साथ टीम के लगभग 50 रन पूरे होते हैं मैदान पर। मतलब भाई तालियाँ भी बन चुकी है 50 के लिए, क्योंकि आज टॉस पहले जीता भुईपाल, जो कि इस टीम ने कुल मिलाकर भुईपाल ब्लास्टर टीम ने, उसके साथ वालपेश्वर शिरोडा टीम पहले बैटिंग करती हुई, उसके जवाब में एक बैटिंग बहुत खूबसूरत मैदान पर। ओह, फिर से लगी शरीर पर या फिर बल्ले पर देखना पड़ेगा। अमूमन लग रहा है कि शायद शरीर पर लगी होगी गेंद। हाँ बिल्कुल लेग बाइस के रूप में रन निकलता हुआ बिपिन लगभग दो छक्के एक चौवे के साथ बैटिंग करते हुए उस मैदान पर इक्यावन पर पहुँचा मैच में टोटल। उसके साथ अभी तक मैदान पर डटे जो कि सूरज तारी, जो कि कुल मिलाकर दो छक्के उसमें उनकी बैटिंग में भी शामिल, वो भी कुल मिलाकर इस मैदान पर लगभग पंद्रह सोलह रन पर अपनी बैटिंग करते हुए मैच में। और फिर गेंद हवा में गेंद, मिस टाइम गेंद और विकेट कीपर के लिए मौका। इस ओवर का निकला पहला विकेट और बारी समाप्त इस मैच में, जबकि सूरज तारी की, सूरज तारी ने अपने खाते में जोड़ लगभग 16 रन, उसमें दो छक्के शामिल और टीम का टोटल 51 पर पहुँचा। इन्हीं का चौथा ओवर चलता हुआ इस मैच में। अब नया बल्लेबाज सर्वेश शिरोडकर मैदान पर 117 नंबर जर्सी पहनकर, जो कि नहीं इस टीम की सबसे खासी बात ना कि हर जर्सी पर 100 के आंकड़े के पार आंकड़े होंगे उनके, क्योंकि ये भी कुछ अलग है उनका। मतलब आप अमूमन देखते हैं दो होता है आठ सात नौ, लेकिन एक सौ के सभी ऊपर आंकड़े उनकी जर्सी पर। एक आध दूसरा कभी होगा शायद इतना नहीं पता, लेकिन हो भी सकता है, लेकिन शायद नहीं मेरे अंदाज से। लेकिन अच्छी बॉलिंग, अच्छी वापसी मैदान पर, हालाँकि एक विकेट निकला इस ओवर में। शॉर्ट गेंद, हालाँकि चेंज ऑफ पेस, गति में परिवर्तन जरूर किया था, शायद थोड़ी सी उछाल के साथ निकली गेंद और बिल्कुल जो गति चाहते थे ना बल्लेबाज वो गति नहीं मिली, इसलिए शायद वो चूके वहाँ पर जल्दी बल्ला घुमा सके। और फील्डिंग इस तरह से लगाई गई, एक कवर पर प्रोटेक्शन दिया गया पीछे, और जब शॉर्ट गेंद निकली तो उसको पीछे कवर दिया गया, मतलब फील्डिंग के लिए वो प्रोटेक्शन है, एक लॉन्ग ऑफ पर है, ऑफ साइड पर, ऑन साइड पर हवा में शॉट और ये भी जाएगी बहुत दूर गेंद, छह रन के लिए। एक अच्छा शॉट मैदान पर, हर ओवर की आखिरी गेंद पर एक बड़ा शॉट लगा है, मतलब ये अच्छी बैटिंग। पहले चार ओवर का खेल लगभग समाप्त हो चुका है और चार ओवर समाप्ति के बाद 57 पर पहुँचा मैच में टोटल।
बहुत ही शानदार शुरुआत, बहुत ही शानदार शुरुआत जिस प्रकार की बल्लेबाजी यहाँ पर की जा रही है कृष्णा जी। कृष्णा एक बात का जिक्र बिल्कुल करेंगे, जब गेंद डॉट होते हैं तो दूसरे गेंद के ऊपर बल्लेबाज टूट पड़ते हैं और यही हम देख पा रहे हैं इस मैदान के ऊपर कि आखिरी गेंद में हमेशा बड़ी हिट आ रही है। अच्छा स्कोर खड़ा कर दिया पर टॉस हारने के बाद बल्लेबाज करते हुए।
बिल्कुल महेंद्र सच्ची भाई बात आपकी सच्ची है, क्योंकि विकेट हाथों में, जब विकेट हाथों में रहते हैं ना तो शायद आप कभी भी अटैक, इससे पहले भी आपने मैच में बोला विकेट हाथों में रहेंगे तो आखिरी के ओवर में 25-20 रन आप बना सकते हैं। मतलब सबसे अहम है कि विकेट, जैसे विकेट निकलेगी ना एकदम से टीम बैकफुट पर जाएगी, ये सभी को पता है, इसलिए शायद तो विकेट चाहिए गेंदबाजों को।
निश्चित कृष्णा जी, हम उन्नीस के विश्व कप से पहले की बात करेंगे तो यही क्रिकेट देखते थे। तीस पैंतीस ओवर तक कोई भी टीम रहती थी इंटरनेशनल मुकाबले में विकेटों को बचाकर खेलती और पिछले दस ओवर में ज़्यादा बल्लेबाजी यानी कि बड़े शॉट लगाते। जिस तरह से उन्नीस सौ छियानवे में कालू वितरना ने हमें सिखाया कि पावर प्ले में किस प्रकार बल्लेबाज की जाती है, उसके बाद क्रिकेट तेज़ी से आगे बढ़ा है यहाँ पर।
बिल्कुल उस वक्त के कुछ नियम अलग थे, आजकल क्रिकेट के नियम अलग है, इसलिए आज शायद पहले ओवर से लेकर आक्रमण पर उतरते कि टी ट्वेंटी जैसे खेल बनता है, मतलब वहां से अब नया गेंदबाज मोर्चे पर रहेगा राजन मैदान पर और बल्लेबाजी पर नया बल्लेबाज जो कि सर्वेश शिरोडकर जाएगा स्ट्राइक पर। इनका पांचवा ओवर मैच में राजन मोर्चे पर अच्छी बैटिंग अभी तक इस मैदान पर, बिल्कुल बढ़िया मैच इस वक्त मुकाबले का। और शॉर्ट गेंद ऑन साइड पर जरूर खेला, गैप में गेंद और सिर्फ गैप में जाएगी चार रन। ताकत भरपूर है, शरीर से बिल्कुल ताकत भरपूर है, वजनदार जानदार खिलाड़ी है, एक ताकत बढ़िया, बिल्कुल एक ताबड़तोड़ हमला। शॉट जिस से मारा ना गेंद को, कुछ पल लगा कि भाई एक ही रन होगा, लेकिन जो गैप दिखा और उसके बाद पता चला कि गेंद वो गैप में और तेजी के साथ जाएगी। साठ पर पहुंचा, इकसठ पर पहुंचा, मैच में टोटल सिक्सटी वन पर और वापस खेल मैदान में। ऑफ स्टंप के बाहर कट किया, हवा में रखा गेंद को, लेकिन फील्डर से दूर रही गेंद और बैक टू बैक दूसरा चौवा मैदान पर। ऐसा कारनामा अनिकेत ने पहले ही मैच में किया था, लगभग पहले ओवर में बैक टू बैक दो चौवे मारे, उसके बाद तीसरा हैट्रिक चौवा मारा, लेकिन उसके बाद तो और एक कारनामा किया जो कि विपुल ने कुल मिलाकर दो छक्के मारे बैक टू बैक, और एक कारनामा इस मैदान पर जो कि इस वक्त दो बैक टू बैक चौवे मैदान पर। मतलब गुच्छों में रन बनाने की आदत इस टीम को, लगातार दो दो शॉट अच्छे मारते हुए और टीम को आगाज देते हुए। ओ शॉर्ट गेंद उछाल के साथ वाइड बॉल का निशाना अंपायर का, कुछ अतिरिक्त उछाल प्राप्त कर लिया गेंद ने। बिल्कुल शरीर बिल्कुल भरभक्कम है, इसलिए शायद उनके शरीर तलक गेंदबाजी करने का प्रयास किया था, लेकिन बिल्कुल हम जानते हैं कि जिस अंदाज में बैटिंग करते हैं ना, खूबसूरत ताकतवर खिलाड़ी है ये, ताकत इस तरह से ना कि देखिए जब भी गैप में गेंद जाएगी तो आपको देती जाएगी रन मैदान पर। शॉर्ट गेंद, ओहो हो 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 हो, उड़ाया छह रन के लिए।
शॉर्ट गेंद मिली शायद ताकतवर खिलाड़ी शक्ति से और सबसे दूर छक्का। 72 पर पहुंचा मैच में टोटल। शायद देर से दर्शक जो मैच देख रहे हैं, भुईपाल लोग लगभग टीम ने इस वक्त ब्लास्टर टीम ने पहले टॉस जीता, बॉलिंग करने का निर्णय लिया और वालपेश्वर शिरोडा टीम को बैटिंग करने का इशारा कर दिया। पहले दो ओवर में लगभग वालपेश्वर शिरोडा टीम ने लगभग 24 रन बनाए, दो विकेट गंवाए। उसके बाद एक ठोस शुरुआत मैदान पर विपिन और इस वक्त सर्वेश द्वारा। इस बीच मात्र फिर से खेल मंचेगा, बिल्कुल बढ़िया मुकाबला, तीन बड़े शॉट इस वक्त और खिलाड़ी स्ट्राइक पर रहेगा। एक अच्छा खेल मैदान पर, बिल्कुल तगड़ा मुकाबला मैच में। पांच खिलाड़ी ऑफ साइड पर प्रोटेक्शन दिए गए मैदान में, सोच कुछ अलग रहेगी इसकी। चेंज ऑफ पेस, गति में परिवर्तन किया, हालांकि यहाँ पर मौका और ये आउट। विकेटों के सामने मैं क्या कहूंगा अब कोई विकेट का फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अशोक नहीं कि तीन शॉट अच्छे शॉट, तीन गेंदों पर लगभग चौदह रन की एक बैटिंग मैदान, मतलब चार गेंदों पर चौदह रन, एक खूबसूरत बैटिंग लगभग समाप्त। 117 गया, अब 120 जाएगा जर्सी नंबर। एक खास इस टीम की बात है, सौ के आंकड़े के ऊपर सभी के मतलब जर्सी नंबर रहते हैं उनके, ये इस खास बात। लेकिन भाई मारते भी उतना दूर है, हर वक्त सौ के ऊपर भी उनका स्ट्राइक रेट ज्यादा रहता है। लेकिन अच्छी बैटिंग, छोटी मगर महान बारी का अंत मैदान पर। लेकिन चलिए बल्ले पर लगती ना गेंद तो बिल्कुल जाती सीमा रेखा से, लेकिन सबसे ज्यादा शक्तिशाली खेल इस मैदान पर दिखाते हुए। इनका पांचवी ओवर चलता हुआ विराट जो कि तेंदुलकर हमें इस वक्त जानकारी देते हुए और साथ साथ गौरव सावंत, मनोज हमारे साथ डिजिटल स्कोरर जो कि है हमारे पास पहुंचे। मनोज बिल्कुल धन्यवाद। क्या मैं कैमरा की भूमिका में विघ्नेश और साथ साथ जो कि राकेश और युवराज। ओ धीमी गेंद, चेंज ऑफ पेस, गति में परिवर्तन किया, हल्की सी गेंद बाहर की तरफ निकली। और इस खिलाड़ी के बारे में कहूं तो बिल्कुल नया खिलाड़ी है, बिल्कुल पहचान नहीं पाया। और नए खिलाड़ी के रूप में रुपेश जो के मैदान पर, रुपेश सुतार जो कि इस वक्त बल्लेबाजी के मोर्चे पर। इनिंग का पांच ओवर चलता है, इसके बाद एक ओवर बचेगा। 72 पर पहुंचा मैच में टोटल। इसके बाद तो ओ बल्ले पर लगी हल्की सी आवाज तो निकली है, शायद तो अमन लगा कि बल्ले पर लगी, हालांकि विकेट कीपर तक कैरी नहीं हुई, शायद नहीं, शायद बाईस के रूप में रन मिलेगा, शायद कुछ बल्ला जमीन को लगा होगा, आवाज वहां से निकली थी, एक रन वहां पर मिलता हुआ और एक रन के साथ रन गति मैदान पर पहुंची मैच में टोटल स्कोर 73 पर। इसके बाद आजमी टाइगर्स ठाणे साथ साथ घुमटेश्वर मडगांव दोनों कप्तान टॉस के लिए पहुंचे। अ, बिल्कुल मच्छिंद्र सर, मैच अच्छा चल रहा है। पहले दो ओवर में लगभग बनाए 24 रन, उसके बाद टोटल अंतिम पांच ओवर में 73 पर है। अब क्या कहेंगे, अस्सी पिचासी एक अच्छा टोटल
बन सकता था, लेकिन जो अभी का जो ओवर रहा वो काफ़ी बढ़िया रहा। जिस तरह से गेंदबाज के गेंदबाज ने निचले हिस्से में गेंद को रखा, आउटसाइड टू ऑफ स्टंप गेंदबाज की, तो ये ये ओवर अच्छा रहा। तो अब ये टोटल लगता है अस्सी पचासी की उम्मीद थोड़ी सी कम नजर आ रही है।
बिल्कुल आप बात तो सही कर रहे हैं, लेकिन मैं कहूँगा विकेट हाथों में तो शायद बल्लेबाजों के पास एक मौका है, एडवांटेज है कि एक आध दूसरा विकेट अगर निकल भी जाता है तो उतना कोई फर्क नहीं, क्योंकि पांच विकेट हाथों में शायद वो प्रयास अब 85 तक करेंगे, क्योंकि पता है कि इस इस मैदान पर कोई भी टोटल सेव नहीं कर सकता, क्योंकि एक अच्छी बैटिंग, एक अच्छा खेल आपको लगभग सौ का आंकड़ा भी कम लगेगा। मतलब इतनी अच्छी बैटिंग के लिए पिच है ये, और साथ साथ आउटफील्ड बहुत अच्छी है, आप सिर्फ गैप में मारना है आपको।
जी हाँ कृष्णा जी सही कहा, और साथ साथ ये अंतिम ओवर भी है, यानी कि ये ओवर स्लो ओवर में चलेगा तो बड़े शॉट की यहाँ पर उम्मीद कर सकते हैं।
अब बिल्कुल स्ट्राइक पर रहेगा एक रुपेश जो कि इस मैदान पर सुतार और नॉन स्ट्राइक पर अभी भी तैनात है, जो कि इस वक्त विपिन, जिन्होंने लगभग तीन छक्के एक चौवा मारा है। मतलब शायद सोच रहेगी टीम की कि विपिन को ज्यादातर स्ट्राइक मिल जाए, लेकिन गेंदबाज के मन में क्या होगा, क्या विपिन को नॉन स्ट्राइक पर ही खड़ा कर सकेंगे वो? क्योंकि विपिन जितनी देर नॉन स्ट्राइक पर रहेगा ना, सामने वालों के लिए एक और मजा रहेगा। और गेंदबाजी के मोर्चे पर अब मात्र दीपक झोरे जो कि इस वक्त गेंदबाजी के मोर्चे अंतिम ओवर लेकर अंतिम छह गेंदों का खेल, पांच खिलाड़ी लग रहे हैं कि ऑन साइड पर प्रोटेक्शन दिया गया है इस मैच में इस वक्त, और चार ऑफ साइड पर रहेंगी, शायद ये दो सोच रहेगी। और मुकाबला भी बिल्कुल अच्छा, क्योंकि इस वक्त इस सोच के साथ एक लॉन्ग ऑफ है, एक लॉन्ग ऑन, एक mid wicket, deep square leg सीमा रेखा और एक बैकवर्ड स्क्वायर लेग, एक शॉर्ट, एक लेग स्लिप जो कि फील्डर इस वक्त तैनात है, और एक फर्स्ट स्लिप, एक बैकफुट पॉइंट, एक कवर एक्स्ट्रा कवर सीमा रेखा पर ये फील्डिंग इस मैच में। और पिच गेंद हवा में जरूर लॉन्ग ऑफ पर पहला रन बहुत तेज निकला, कॉल अच्छा, और साथ साथ जब तक कॉल निकलेगा उसने के लिए एक विकेट के बीच में दौड़ सराहनाजनक। शायद अमूमन दो रन के साथ निकला टोटल 75 पर, लेकिन शायद मच्छिंद्र सर शायद विपिन को भी स्ट्राइक ले सकते थे, लेकिन जानबूझकर नहीं ले, जहां पर दो रन बनते ना वहां पर लेने चाहिए। यही खेल है इस वक्त मैदान पर, अपने आप से ज्यादा भरोसा इस खिलाड़ी पर दिखाते हुए, लेकिन अच्छी सोच है किसी भी टीम की कि अपने आप से ज्यादा भरोसा इस खिलाड़ी पर। ओ फिर से डॉट गेंद निकलती है, बिल्कुल थोड़ा सा प्रेशर मैदान पर, हालांकि रन नहीं निकलेंगे। 75 पर पहुंचा मैच में, अंतिम चार पांच गेंदों का हिस्सा बताओ ना तो लगभग तीन चार रन निकले, मतलब वहीं से वापसी मैदान पर। आजमी टाइगर ठाणे साथ साथ घुमटेश्वर मडगांव कप्तान हमारे पास टॉस के लिए पहुंचे। एक बहुत बढ़िया मैच मैदान पर, बिल्कुल अच्छी अंतिम स्पेल, लगभग चार गेंदों का खेल बचा हुआ। ऑफ स्टंप के बाहर कट किया, हवा में रखा गेंद को, पॉइंट सीमा रेखा से ये भी जाएगी बहुत दूर गेंद। हालांकि जितनी हवा में गेंद रुकना उससे लग रहा है कि अंदाज ये बड़ा शॉट होना चाहिए, छक्का या चौवा, सिर्फ अंपायर का निर्णय आना बचा है।
छह रन के लिए। बिल्कुल बढ़िया शॉट, बिल्कुल हवा में रखा गेंद को और थोड़ी सी शॉर्ट गेंद थी, लेकिन मैं कहूँगा ये शॉट देखने के बाद नॉन के बल्लेबाज का सही सोच है, इनके में इनमें वो काबिलियत है, अंतिम घड़ी में वो बड़े शॉट मार सकते हैं, इसलिए शायद अपने आप को नॉन स्ट्राइक पर खड़ा रखा बिपिन ने। 81 पर पहुँचा टोटल। ओ पीछा किया गेंद का, वाइड बॉल का इशारा और एक अतिरिक्त खाते में रन बनता हुआ। ये प्रेशर है, एक अच्छी शॉर्ट गेंद को ऑप्शन के बाहर से हवा में रखा छक्के के लिए और उसी के साथ इस वक्त अगर बताओ ना तो ये सिंगल वाइट के साथ निकलेगा, मतलब 82 पर पहुँचा मैच में टोटल खेल चलता हुआ इस वक्त मैदान पर शिरोडा टीम का पहले बैटिंग करती हुई वालपेश्वर शिरोडा। इस बार हवा में शॉट, मिस टाइम गेंद, लेकिन ये भी जाएगी सीमा रेखा पर और शायद तक उम्दा कैच मैदान में। निकलस पूरन बिल्कुल जिस तरह से एक अच्छा कैच लपका, लेकिन चलिए कुछ प्रॉब्लम के बाद हम वापस मैदान पर चलाते हैं आपके लिए। स्ट्राइक पर रोहन रहेगा सर वापस खेल इस मैच का 83 पर पहुंचा टोटल। ओ फुल टॉस गेंद और ये भी जाएगी बहुत दूर छह रन के लिए। इस छक्के की आवश्यकता थी टीम को। एक अंतिम गेंद, एक खराब गेंद और खराब गेंद पर भाई अब नहीं मौका मिलेगा। छक्के के साथ इनिंग की लगभग लग रहा है कि यहां पर समाप्ति मैदान पर और टीम का टोटल पहुंचा 89 पर मैदान में। मतलब बिल्कुल अच्छा टोटल इस वक्त भुईपाल जो कि ब्लास्टर्स टीम पहले इस वक्त मैदान पर टॉस जीती, उसके बाद उन्होंने बॉलिंग करने का निर्णय दावत दी वालपेश्वर टीम को, शिरोडा को इस वक्त बैटिंग करने की। शुरुआत से लेकर सभी ने काम अच्छा किया, लेकिन आखिरी क्षणों में जो कि इस वक्त एक बड़ा हिट लगा और 89 पर पहुंचा मैच में। और बिपिन ने जो किया ना कार्य, लगभग 28 रनों की एक लाजवाब बैटिंग, चार छक्के उसमें और एक चौवा शामिल मैदान पर। भाई तालियां होनी चाहिए बिपिन के लिए, एक छोटी पर टीम के लिए अहम बारी मैदान पर इस वक्त और समाप्त हो। कुछ ग्राउंड मीटिंग जरूर लगी, लेकिन हम यही कहेंगे कि लगभग जीत से पीछे।
कृष्णा जी, हमने बिल्कुल तो बात छेड़ी थी अस्सी, पचासी और ये नवासी यहाँ पर।
नब्बे
क्या शानदार बल्लेबाजी रही अंतिम ओवर में।
बिल्कुल विकेट हाथों में थे और साथ साथ बिपिन मैदान पर था और बिपिन को जो कार्य करना था टीम के लिए वो कार्य बिपिन ने कर दिया। 28 रन जोड़े, चार छक्के, एक चौवा उसमें शामिल। लेकिन मैं कहूंगा अभी भी खेल समाप्त नहीं है, क्योंकि इसके बाद भी खेल चलेगा जब तक आखिरी गेंद ना हो जाए। शायद तो अगर आखिरी क्षणों में हम बताते तो बात रहेगी, क्योंकि इनके पास भी, सामने वाली टीम के पास भी बैटिंग है, क्योंकि इतनी दूर से आए ये और शायद अपना खेल दिखाएंगे आज जरूर मैदान पर। लेकिन मैं इतना कहूंगा जरूर कि प्रसाद सर और बच्चे सर के मैच कड़क होगा ये। नब्बे रन टोटल ठीक है, अच्छा है, एक फाइटिंग टोटल है। मैं कहूंगा लगभग अस्सी, मतलब उन्नीस बीस में कहूंगा तो ये विनिंग टोटल भी रहेगा, क्योंकि इतने रन, इतने रन ज्यादा प्रतियोगिता में शायद किसी टीम ने अभी तक मेरे अंदाज से बनाए, एक, एक ही टीम ने बनाए, मतलब, मतलब 89 वो एक टीम ने बनाए और वो भी आखिरी क्षणों में बनाए, मतलब गेंद आखिरी मैच से लग जाएगा, इसमें कोई शक नहीं होगा।
निश्चित तौर पर जी हाँ, निश्चित निश्चित। कल ओबी इलेवन बदलापुर ने नवासी रन बनाए थे यहाँ पर। तो आइए चलेंगे फिर एक बार अशोक नाइक साहब हमसे जुड़ जाएंगे यहाँ पर। पंद्रह दशमलव शून्य के अवसर से रन बनाने होंगे, जो कि इस मैदान के ऊपर एक अच्छा टोटल रहेगा। शुरू में अच्छी बल्लेबाज की, मिडल ऑर्डर बल्लेबाज ने भी अच्छा साथ दिया, उन्हीं के बदौलत नवासी रन बन चुके हैं और नब्बे उनका लक्ष्य बीच मैदान के ऊपर।
अब बिल्कुल सर, अभी तक 89 रन, मतलब अभी तक चेस इतने रन हुए नहीं मेरे अंदाज से, मतलब ये भी एक रिकॉर्ड है, ये भी प्रेशर, लेकिन रिकॉर्ड बनते ही टूटने के लिए।
निश्चित कल का दिन अलग था, कल का माहौल अलग था, आज का दिन अल-, अलग है, आज का माहौल अलग है, तो सब कुछ और टीम भी अलग है।
आज बिल्कुल आपकी आवाज में और मधुरता आ चुकी है आज, ये भी बात अलग है
और आप, और आपकी आवाज में तीखापन।
भाई। <laughs>
आइए दोस्तों, हंसी मजाक का सिलसिला यूं जारी रहेगा। हमारे साथ जुड़ेंगे अब हमारे सीनियर समालोचक अशोक जी नाइक। आइए सर जी।
हाँ बिल्कुल अशोक नाइक आइए, आपका स्वागत है। अशोक नाइक, काफी लोग आपका मैच देख रहे हैं, इंतजार कर रहे हैं आपका, लेकिन सबसे घर से भी आपके यहाँ पर इंतजार हो रहा है, क्योंकि अभी पता चला, अभी फोन में मुझे दिख रहा था कि शायद तो आपका बेटा भी मैच को देख रहा है।
बहुत ही सुंदर कमेंट्री मच्छिंद्र पाटिल, प्रसाद परब, एक से बढ़कर एक आज कमेंट्री बॉक्स में जुड़ चुके हैं हमारे साथ सहयोगी हमारे। आप सभी का एक बार फिर से स्वागत। मच्छिंद्र सर हमारे बहुत दोस्त, कमेंटेटर दोस्त मैच को प्रसाद सर देख रहे हैं, जरूर हम उनको भी थोड़ा सा थोड़ा वक्त मिल चुका है तो याद जरूर करेंगे। उन्हीं के साथ कानकोन से हमारे दोस्त संदीप पागी, सतीश शिरोडकर, अंग्रेजी की बेहतरीन कमेंट्री हमारे सावर्डे के हरीश काकोडकर, हरीश काकोडकर, नदीम अहमद, तुषार नाइक, नीलेश पारसेकर, अक्षय महाले, आ, बहुत सुंदर जो कि ये हमारे दोस्त कमेंटेटर है। उन्हीं के साथ प्रवीण कौटनकर है, नितिन नाइक, राजा सामंत, समीर पांढरे, अमोल जमदाड़े, प्रदीप देउलकर, श्याम वाक्कर, बादल चौधरी, योगेश परब, राजा परब, अक्षय धुरी, संतोष मरिये, एक से बढ़कर बिल्कुल साथ दे चुका है आज तक। ये बिल्कुल आपके बात से कहूँ तो कारवां ये चलता जा रहा है। उन्हीं के साथ आज कल से आप दोनों और बेहतरीन दोस्तों की और दो बहुत बड़े अच्छे कमेंटेटर का भी सहयोग मिला, तो मच्छिंद्र सर आपके साथ जुड़ जाएंगे इस मैदान पर। नब्बे का लक्ष्य ही सामने रखा है मैच को जीतने के लिए। ओपनिंग जोड़ी मैदान पर अक्षय और अक्षय के साथ जो कि कमलाकर, ये जोड़ी मैदान पर एक अच्छा टोटल है, बड़ा टोटल है। छह ओवर की अगर बात की जाए मैदान पर तो, और पहला ओवर लेकर कमेंट्री बॉक्स एंड से अनिश नाइक जो कि गेंदबाजी करेंगे। पंद्रहवां पर्व सांगेम प्रीमियर लीग का बहुत ही बेहतरीन पर्व। जय भोसले, बिल्कुल जय भोसले आपका धन्यवाद कमेंट्री बॉक्स में से। और इसी बीच नए ओवर की पहली गेंद, इस बार छोटी गेंद थी, पुल किया गेंद को मिड विकेट पर, गेंद हवा में खड़ी हो गई, फील्डर गेंद के नीचे और मिड विकेट पर कैच को पकड़ते हुए पहला आगाज होता हुआ मैदान पर। तो पहला विकेट इसी के साथ वापस निकलता हुआ, शुरुआत होनी चाहिए थी। मचेंद्र सर बड़ा टोटल है तो आपको पावर प्ले में ओपनिंग जोड़ी में बड़ी शुरुआत होनी चाहिए थी, लेकिन बिना खाता खोले शून्य पर पहला विकेट वापस।
नेक्स्ट जिस प्रकार से कैच को लपका गया, देखा जो खिलाड़ी की निगाहें हमेशा पैनी निगाह से उन्होंने देखा था, उन्होंने बॉडी लैंग्वेज को देखा था, बल्लेबाज से बल्लेबाज को परखा था और जैसे कैच आया उनको जरा भी हिलने नहीं पड़ा और आसान सा कैच लिया। क्या कॉन्फिडेंस था उस कैच के पीछे?
बिल्कुल बढ़िया बाउंड्री लाइन पर आपका संतुलन बरकरार रखने, कैच पकड़ना बात आसान नहीं होती मैदान पर। कमेंट्री बॉक्स में से कई बातें सर बोलने के लिए जो कि बिल्कुल आसान लगती है, लेकिन मैदान पर काफ़ी मुश्किल होता है। मैच बड़े टूर्नामेंट का होता है, प्रेशर होता है फील्डिंग करने का, गेंदबाजी का। तो चलिए पहला विकेट बहुत सस्ते में लपटा, शून्य एक विकेट पर और नए बल्लेबाज मैदान पर। नब्बे रन छह ओवर में मैच को जीतने के लिए सामने लक्ष्य इन दोनों के बीच में। ओवर पिच गया इस बार सुंदर शॉट एक्स्ट्रा कवर बाउंड्री की तरफ, फील्डर गेंद के ऊपर और जब तक गेंद को फील्ड करते शायद दूसरे रन के बिल्कुल सोच रहे थे मन में, आ, लेकिन मौका नहीं रहा। बढ़िया फील्डिंग, सुंदर फील्डिंग। वाळपेश्वर शिरोडा और भुईपाल ब्लास्टर वाळपे के बीच में चलता हुआ मैच। इस बार फिर से बढ़िया गेंद, अच्छी लाइन पर मिड स्टंप पर थोड़ी सी गुड लाइन स्पॉट पर उछाल लेती हुई गेंद विकेट कीपर के हाथों में चली गई, बगैर किसी रन से, बगैर किसी नुकसान से। बहुत ही अच्छी गेंदबाजी शुरू से अनिश नाइक अपना पहला ओवर पावर प्ले की गेंदबाजी मैदान पर करते हुए। इस बार आगे निकले, डाउन the ground, कदमों का इस्तेमाल पावर प्ले में मिड ऑफ पर और इसी बार बिल्कुल जो कि लगभग आखिरी क्षणों में जो कि गेंद हाथों से छूटी। बहुत ही अच्छी कोशिश थी, मुश्किल सा मौका था पावर प्ले में और जब तक गेंद को फील्ड करते तब तक दो रन मुकम्मल किए दोनों बल्लेबाजों ने। पहला ओवर पावर प्ले का ओवर, टारगेट सामने नब्बे रन का। बहुत ही अच्छी इनिंग, अट्ठाईस रन और सोलह रन दो बल्लेबाजों ने। इस बार शफल होकर खेलना चाहते थे, लगभग ऑफ स्टंप के पास से गुजरी गेंद विकेट कीपर के हाथों में। पावर प्ले का over, deep long on boundary पर फील्डर, उन्हीं के साथ डीप मिड विकेट बाउंड्री पर fielder, right arm over the wicket Anish Naik commentary box end से अपने बॉलिंग बार पर राजेश राजन झोरे। इस बार लेग स्टंप पर गेंद खेलना चाहते थे ऑन साइड पर। बहुत ही शानदार गेंदबाजी पहले पावर प्ले के ओवर में। स्कोरबोर्ड पर टोटल तीन रन, एक विकेट पर नब्बे रन टोटल मैच को जीतने के लिए।
और पहले ओवर में बने सिर्फ तीन रन, तो थोड़ी सी मचेंद्र सर बिल्कुल धीमी शुरुआत मैच में, क्योंकि नब्बे का टारगेट है तो आपको शुरू से आक्रामक बल्लेबाजी करनी पड़ेगी।
निश्चित सर जी, नायक सर जी, ये बिल्कुल बल्लेबाजों ने जो कोशिश की बड़े शॉट लगाने की, लेकिन मैं गेंदबाज की तारीफ करना चाहूँगा। जिस अंदाज में गेंदबाजी हुई है, उन्होंने आउटसाइड स्टॉप स्टंप गेंदें फेंकी है, निचले हिस्से में रखा है, लेंथ और लाइन को बरकरार रखा है, इसके लिए बड़े बल्लेबाज को बड़ा शॉट खेलने का एक भी मौका नहीं दिया है। क्या अजीम शान गेंदबाजी रही मैदान पर।
बिल्कुल सर। और सर वाळपेश्वर शिरोडा, शिरोडा मेरे गांव का भी नाम शिरोडा और मेरी देवी माँ कामाक्षी रायेश्वर, ये भी गांव शिरोडा। तो सिर्फ सर ये बिल्कुल बड़ा अच्छा योगायोग। सामने से बॉलिंग में परिवर्तन, अनूप गेंदबाजी करेंगे। एक बड़ी साझेदारी, साझेदारी के साथ रन रेट पर ध्यान देना पड़ेगा मैदान पर, क्योंकि सफर लंबा है इस मैच में। दूर वाले छोर से, रोड एंड से अनूप इस बार बल्ले को हटाया, गेंद को जाने दिया, ऑफ स्टंप से बाहर गेंद, वाइड बॉल का इशारा। गवर्नमेंट कॉम्प्लेक्स का ये सांगेम का मैदान, चारों ओर हरे भरे पेड़, बैठने के लिए बिल्कुल बेहतरीन सुविधा इस मैदान पर, स्टेडियम की तरफ और बेहतरीन आयोजन। पंद्रहवां पर्व सांगेम प्रीमियर लीग का। ओवर पिच गेंद इस बार हाफ वाली पर लेकर गेंद को एक्स्ट्रा कवर बाउंड्री की तरफ। बुड़ाप के फील्डर निकले फील्डिंग करने के लिए, एक रन पूरा किया, दूसरा मुकम्मल किया और दो रन पर संतुष्ट हुआ। बड़ी देर के बाद एक अच्छा शॉट गैप में और दो रन बन गए स्कोर के खाते में। दो रन के साथ से स्कोर निकलता हुआ आगे बढ़ता हुआ छह पर पहुंचा एक विकेट पर, तीन पर कमलाकर और राजन जोरे दो पर अपने व्यक्तिगत बल्लेबाजी करते हुए। इस बार बहुत सुंदर शॉट, छोटी गेंद मिली, पुल किया खूबसूरती के साथ, डीप स्क्वायर लेग सीमा रेखा पर एक सनसनाता दनदनाता शॉट छह रन के लिए। स्कोर दो अंकों में तब्दील होता हुआ बारह पर पहुंचा एक विकेट पर। बस यही बल्लेबाजी करनी पड़ेगी क्योंकि सामने नब्बे का टारगेट है मैदान पर, तो आपको बड़े शॉट खेलने पड़ेंगे। लगभग हर ओवर में दो शॉट लगाने पड़ेंगे तो मैच बनेगा, मैच बिल्कुल नजदीक आ जाएगा। फिलहाल बिल्कुल बढ़िया शॉट, कमलाकर स्ट्राइक पर सामना करेंगे अगली गेंद का। फिर से ओवर पिच गेंद मिले, एक लॉफ्टेड शॉट गैप में बहुत ही अच्छा shot deep long on boundary पर पहला रन बड़ी तेजी के साथ, दूसरे के लिए पलटे दोनों बल्लेबाज और अपने अपने छोर पर सही सलामत दो रन बनाते हुए स्कोर के खाते में। बहुत ही अच्छा तालमेल, अच्छी रनिंग बिटवीन the wicket दोनों बल्लेबाजों के बीच में और स्कोर आगे बढ़ता हुआ चौदह रन पर पहुंचा। एक विकेट पर आउट होकर पहले विकेट के रूप में अक्षय जो कि वापस बिना खाता खोले ऑफ से फिर से बाहर। थोड़े से इस ओवर में भटक रहे हैं गेंदबाज, काफी रफ्तार की प्रयास कर रहे हैं, तो लाइन पर बिल्कुल काबू रखनी पड़ेगी मैदान पर। अनूप एक रन अतिरिक्त रन के साथ से स्कोर के खाते में पंद्रह पर पहुंचा एक विकेट पर। ओवर चलता हुआ मैच का दूसरा।
फिर से सुंदर शॉट हाफ वॉली पर लेकर एक्स्ट्रा कवर बाउंड्री की तरफ, एक रन तेजी के साथ, थोड़ी सी मिसफील्डिंग वहां पर, और जब तक अपने आप को संभलते गेंद को उठाते फील्ड करते दो रन जुड़ते हुए स्कोर के खाते में। बहुत ही बेहतरीन क्रिकेट एक बार फिर से मैदान पर, दो रन स्कोर के खाते में, दो रन के साथ से स्कोर आगे निकलता हुआ सत्रह पर पहुंचा एक विकेट पर। सुंदर शॉट इस बार कवर पॉइंट बाउंड्री की तरफ, कोई मौका नहीं, काफी तेज आउटफील्ड है और गेंद निकली बाउंड्री लाइन को पार करते हुए चार रन के लिए। तो पहला ओवर तीन रन बने थे, लेकिन इस ओवर में रन बन रहे हैं मैदान पर बल्लेबाजी में। स्कोर चार रन स्कोर के खाते में 21 पर पहुंचा एक विकेट पर। ओवर चलता हुआ दूसरा थोड़ा सा लंबा ओवर, दो रन अतिरिक्त रन के साथ से दो गेंदें बढ़ गई इस ओवर में। अनूप चेनवनकर जो कि गेंदबाजी करते हुए। बहुत ही अच्छी बल्लेबाजी, फुल टॉस गेंद इस बार फिर से बहुत सुंदर शॉट मिड ऑफ पर, कोई मौका नहीं, फील्डर गेंद के पीछे लेकिन रोक नहीं पाएंगे और गेंद निकली लॉन्ग ऑफ बाउंड्री की तरफ। एक शानदार चौका, चार रन बने, काफी महंगे साबित हुए इस ओवर में अनूप चेनवनकर। टीम का स्कोर आगे बढ़ता हुआ इस चौके के साथ। दो ओवर का खेल सर, पहले ओवर में सिर्फ तीन रन थे, इस ओवर में बने बाईस, तो कहीं ना कहीं बिल्कुल सही रास्ते पर गाड़ी आ रही है मैदान पर। दो ओवर और दो ओवर के बाद टोटल पच्चीस रन एक विकेट पर। क्या कहेंगे इस ओवर के बारे में?
नायक जी, जिस तरह से बल्लेबाजी हुई, देखो मैदान के चारों तरफ रन बनाने की कोशिश भी की, जब उनको बड़े शॉट नहीं मिले तो इक्का दुक्का के ऊपर भी ध्यान दिया, यानी कि सेंसिबल क्रिकेट हम देख पा रहे हैं। और जिस तरह से पहले ओवर में गेंदबाजों ने तहलका मचाया, दूसरे ओवर में बल्लेबाजों ने तहलका मचाया, यानी कि बारी बारी सबकी बारी, पहले आपकी अब हमारी। मजा आएगा मुकाबले में।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद सर, बहुत ही बेहतरीन मजा आ रहा है कमेंट्री बॉक्स में। पिछले साल में अजय घरत और एक बड़े अच्छे कमेंटेटर थे हमारे साथ, और जब चर्चा हुई थी बीच बीच में तो लोगों को ये बिल्कुल प्रसाद सर बहुत पसंद आई थी कमेंट्री। इस तरह से देवगढ़ में भी प्रशांत आदवड़े के साथ ऐसे ही चर्चा रही थी, तो कई लोगों ने बिल्कुल जो कि स्वागत किया था। तो चलिए एक बार फिर से मैदान पर गेंदबाजी के लिए देखना होगा कौन आते हैं। दो ओवर का खेल समाप्त हुआ, पच्चीस रन एक विकेट पर। और कृष्णा ने बिल्कुल सर सही कहा, हमारे मेरे गांव से बहुत जो कि लोग देख रहे हैं, मेरे बेटे भी मैच देख रहे हैं मुंबई से, अमोल, आदित्य, सौरभ, हमारे वाड़ी के जयंत, सिद्धू मैच को देख रहे हैं, विरोज, तो प्रथमेश, हर्ष, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपकी याद मुझे तो जरूर आ रही है इस मैदान पर। और इसी बीच सामने से नया ओवर गेंदबाजी के मोर्चे पर।
हरीश नाइक, अनिश नाइक, बहुत अच्छी शुरुआत। एक बार फिर से शरीर पे टकराई, स्वीप करना चाहते थे, रन के लिए निकले, बिल्कुल धोखा होगा, खतरा होगा वहां पर स्ट्राइक एंड पर, काफी दूर थे अपने क्रीज से और रनआउट के रूप में विकेट गिरता हुआ, विकेट नंबर दूसरा जो कि वापस निकलता हुआ। दूसरे विकेट के बीच में साझेदारी बन रही थी मैदान पर, लग रहा था बिल्कुल सही रास्ते पर चल रही है ये टीम, लेकिन रनआउट के साथ विकेट वापस निकला। दो पर अपने व्यक्तिगत बल्लेबाज आउट होकर वापस दूसरे विकेट के रूप में, जो कि रनआउट होकर टीम को लगता हुआ दूसरा धक्का। एक नब्बे का टारगेट है, सामने लंबा सफर है और नए बल्लेबाज मैदान पर नानू जोरे आउट होकर वापस राजन जोरे और नए बल्लेबाज नानू जोरे और गेंदबाजी पर एक बार फिर से अनिश अपने कोटे का दूसरा टीम की ओर से तीसरा ओवर लेकर गेंदबाजी करते हुए पिछले ओवर में बने 22 रन और एक आध दूसरा ओवर अगर इस तरह से आ जाए तो मैच बिल्कुल रोमांचकारी होगा मैदान पर। इस बार ड्राइव किया गेंद को, ठीक से संपर्क नहीं था, गेंद शायद बल्ले पे लगी, पैरों पे टकराई, मिड ऑफ पर निकले, एक रन के लिए निकले दोनों बल्लेबाज और एक रन बनता हुआ स्कोर में, स्कोर एक रन के साथ से आगे निकलता हुआ 26, 26 रन, दो विकेट के नुकसान पे, 90 का सामने टारगेट मैच को जीतने के लिए। आने वाला match Gumteshwar Madgaon cricket team एक बहुत ही बेहतरीन टीम इस प्रतियोगिता में सांगेम प्रीमियर लीग में नरेश असोरनेकर की कप्तानी और उनके साथ अच्छे खिलाड़ी। और पेज गेंद इस बार सामने लॉफ्ट किया, बॉलर के ऊपर से दो फील्डर निकले, मिड ऑफ पर फील्डर पहले पहुंचते हुए गेंद को लपेटते हुए, तो ये तीसरा विकेट जो कि वापस निकलता हुआ। सर बिल्कुल ठीक ठाक चल रहा था, पिछले ओवर में बने थे 22 रन, लेकिन कहीं ना कहीं रनआउट का विकेट गिरा तो मैच फिर से रुख मैच ने बदल दिया।
ये तो होगा ही सर, क्योंकि जिस तरह से आप रन बनाने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे एक को दुक्के में तब्दील करने की कोशिश की जा रही है, बड़े शॉट लगाए जाएंगे, विकेटें तो गिरेगी। यानी कि इस तरह बल्लेबाजों को आप रन बनाने और विकेटें भी बचाने, यानी कि सांप भी मरे और लाठी भी सुरक्षित रहे।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक कहा सर आपने। नए बल्लेबाज निकलते हुए मैदान पर आने वाला मैच और एक निश्चित रूप से बढ़िया मुकाबला होगा मैदान पर। गुमटेश्वर क्रिकेट टीम जो कि मैदान पर उतर रही इस टूर्नामेंट में एक अच्छी टीम है बहुत ही, और आज उन्हीं के साथ काफी अच्छा क्रिकेट होगा। Rohit cricket team, Vasco cricket team ये भी मैदान पर, लेकिन फिलहाल ये मुकाबला भुईपाल ब्लास्टर और उन्हीं के साथ वालपेश्वर ये दो टीमों के बीच में।
इस बार बल्ले से कुछ आवाज तो जरूर विकेट कीपर के पीछे निकले, स्लिप पर फील्डर और सिंगल में बिल्कुल जो कि संतुष्ट होना पड़ा दोनों बल्लेबाजों को। स्कोर एक रन के साथ से 27, 27 रन तीन विकेट पर 90 रन के जवाब में।
रोहित क्रिकेटर वास्को टीम के कप्तान से गुजारिश है कि आप मैनेजमेंट कमेटी से संपर्क करें। रोहित क्रिकेटर वास्को टीम के कप्तान, टी शर्ट और ट्रैक के लिए आपको संपर्क करना है।
Thank you Machhindra sir, बहुत बहुत धन्यवाद। इस बार फिर से miss time shot, over pitch गेंद पर, कवर पर, एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर मौजूद। अब मात्र विकेटें गिरते जा रहे हैं, कहीं ना कहीं बड़े शॉट के लिए सर निकल रहे हैं तो विकेटें गिरते जाएगी, ठीक से संपर्क नहीं हुआ। लेकिन जो 22 रन बने थे दूसरे ओवर से, तो मैं कहूंगा उससे से जो कि थोड़ा सा संवरना होना चाहिए था मैदान पर।
नीचे जब बाईस रन मिले तो ऐसी उम्मीद का दिया जलाया था, जीत के उम्मीद का दिया जलाया था, लेकिन इसके बाद विकेटों का सिलसिला वापस शुरू हुआ हो चुका है मैदान पर।
बिल्कुल धन्यवाद सर। नए बल्लेबाज मैदान पर कदम बढ़ाते हुए और कृष्णा, कई दर्शक जो कि देख रहे हैं, बिल्कुल आपने सही कहा, हमारे पड़वल वो भी मैच को देख रहे, सतीश डोंगरे आबा प्रभु वो भी मैच को देख रहे, गौरांग उर्फ पोरप्पो नंदू धानजी ये मैच को देख रहे, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। कई ढेर सारे जो कि रामदास हसापुर से रामदास मैच देख रहे, ढेर सारी शुभकामनाएं भेजी है इस टूर्नामेंट के लिए। सांगेम प्रीमियर लीग क्या आयोजन है, क्या नियोजन है, और पूरे जो कि यूट्यूब पर दर्शक आपको धन्यवाद दे रहे हैं। इतना बेहतरीन क्रिकेट का माहौल है, क्रिकेट का बिल्कुल महासंग्राम है इस सांगेम प्रीमियर लीग में। सर नए बल्लेबाज मैदान पर रामा, सामने गेंद को ड्राइव किया, इस बार लोअर फुल टॉस गेंद, लेकिन अपने फॉलो थ्रो में सुंदर फील्डिंग और धीरे धीरे एक बार फिर से अपने बॉलिंग मार्क पर स्कोर वहीं पर रुका हुआ, ओवर चलता हुआ मैच का जो कि तीसरा और 27, 27 रन जो कि टोटल चार विकेट पर। सर थोड़ा सा कहीं ना कहीं बैकफुट पर है ये टीम, क्या कहेंगे आने वाले तीन ओवर का खेल बाकी है और लगभग तिरसठ रन भी बनाने हैं, तो टारगेट थोड़ा सा रन रेट काफी स्कोर बोर्ड पर सर बढ़ चुका है।
निश्चित नाइक सर, आप जब टॉस जीतकर आप पहले फील्ड करने का फैसला करते हैं और माहौल को देखकर बल्लेबाजी करने का प्रयास करते हैं, तो ये भी नहीं भूलना चाहिए कि आपका जो आस्किंग रन रेट होता है, जो आप आस्किंग रन रेट चेस करते हैं, उसको मेंटेन रखना बेहद ज़रूरी होता है और वो मेंटेन नहीं रख, रख पाए, इसके लिए आने वाला सफ़र उनके लिए आप आसान नहीं रहा है मैदान के ऊपर।
बिल्कुल बिल्कुल सर, क्योंकि क्या होगा जब डॉट गेंदे निकलेगी तो आप अच्छी गेंद को भी बड़े शॉट मारने के लिए निकलेंगे और वहीं पर आप फंस जाओगे, क्योंकि ये मैदान बहुत बड़ा है सामने और हमारे कमेंट्री बॉक्स के सामने यानी विकेटों के पीछे और गेंदबाज के पीछे लंबी बाउंड्री है। मेलबोर्न की तरह बिल्कुल जो कि ये बड़ा मैदान है, सामने एक्स्ट्रा कवर और आप जो कि मिड विकेट पर थोड़ा सा फासला कम है, लेकिन सामने और गेंदबाज के पीछे बहुत जो कि लंबा अंतर है। इसी बीच गेंदबाजी में परिवर्तन, दूर वाले छोर से रुजार वस जो कि गेंदबाजी के लिए। तीन ओवर का खेल समाप्त, तीन ओवर बाकी, नए ओवर के पहले गेंद सामने से।
ऑफ स्टंप पर इस बार गेंद बल्ले को लगी गेंद थर्ड मैन पर फील्डर एक सिंगल सिंगल डबल से ये मैच काफी मुश्किल रहेगा मैदान पर। मुकाबला वाळपेश्वर शिरोडा और भुईपाल ब्लास्टर वाळपे के बीच में। टॉस जीता, टॉस जीतकर फील्डिंग और पहले बल्लेबाजी को मौका दिया। बहुत ही शानदार इनिंग, 28 रन बनाए विपिन नाइक ने और उनका साथ 16 रन बनाते हुए जो कि सूरज तारी। इस बार बड़ा शॉट खींचकर खेला हुआ, मिस टाइम शॉट देखना होगा, हवा में गेंद बिल्कुल आसमान को छूती न छूती गेंद आती हुई और बिल्कुल जो कि संतुलित यहाँ पर एक कैच को दबोचा। तो विकेट नंबर और एक पांच। मचंद्र सर बिल्कुल सही आपने कहा था, बड़े शॉट खेलने पड़ेंगे तो आपको धोखा होगा और वही मैदान पर बात जो कि दिखाई देती हुई।
लगातार विकेटों का सिलसिला यहाँ पर, the wickets are falling like a house of card, एक के बाद एक विकेटों का नुकसान।
बहुत ही बेहतरीन साउंड सिस्टम हमारे बाबूराव देसाई और कई सालों से स्कोरर विराज तेंदुलकर, हर गेंद पर बिल्कुल उनके भी काफी अंपायर की तरह जो कि नजर रहते उसी तरह से नजर। गौरव सावंत की पूरी टीम जो कि इस टूर्नामेंट के साथ और दर्शक काफी मैदान पर शनिवार और इतवार को तो सर दर्शक काफी भारी संख्या में होगी। हम आप ही के साथ चर्चा भी दर्शकों में जाकर करेंगे इस टूर्नामेंट के बारे में, उनकी भी राय जरूर लेंगे कि कैसा लग रहा है ये टूर्नामेंट, कैसा ये बिल्कुल जो कि क्रिकेट का कारवां जो कि आपको लग रहा है।
निश्चित नाइक सर, गौरव सर ने हमें जानकारी दी कि कल इस प्रतियोगिता को एक लाख बीस हजार लोगों ने लाइव के जरिए देखा है और आने वाले दिन में कितने लोग जुड़ जाएंगे, यही तो इस प्रतियोगिता की ऊंचाई है। इसलिए तीन सौ पैंसठ दिन आग लगाकर इस प्रतियोगिता का हम इंतजार करते हैं।
बिल्कुल। हाँ बिल्कुल सर बिल्कुल। और एक बात जरूर बीच में करूंगे, छोटी गेंद इस बार हुकिया गेंद को बल्ले से लगे गेंद फाइन लेग बाउंड्री की तरफ। अब मौका शायद बिल्कुल मुश्किल लग रहा है, गेंद लग खेलते हुए डीप फाइन लेग बाउंड्री की तरफ चार रन के लिए। तो चर्चा कर रहे थे सर, कई हमें भी आगे लेने के लिए कई दोस्तों का कई बिल्कुल जो कि साथ रहता है और यूट्यूब का तो धन्यवाद देना पड़ेगा। जब यूट्यूब आ गया गौरव सावंत का तो बिल्कुल हमारा भी नाम जो कि सभी के जुबा पर आ गया। सर क्या कहेंगे इसके बारे में?
निश्चित तौर पर सर, अ, कल हमें कतार से भी कॉल आया था, इस प्रतियोगिता की चर्चा वहां पर भी हो रही है और ये मैं कहूंगा पहचान है इस एसपीएल की गोवा की और ये मैं कहूंगा मेहनत है गौरव सावंत की।
बिल्कुल सर, बहुत अच्छी गेंद इस बार, गेंद ने बिल्कुल कांटा बदला, टिप्पा खाने के बाद बाहर की तरफ निकले। कहीं ना कहीं मैच थोड़ा सा उन्नीस बीस का जो कि मैदान पर होता जा रहा है। सामने से बहुत अच्छी गेंदबाजी हो रही है और रुजार वज जो कि गेंदबाजी करते हुए। चौथा ओवर मैच का टारगेट सामने नब्बे का।
संपली गए। फिर से डॉट गेंद। सर, जिस तरह से डॉट गेंदे जा रही है, रन रेट बढ़ रहा है, मैच काफी दूर होता जा रहा है मैदान पर। देखना होगा एक का दूसरा और फिर से 22-25 रन का अगर आने वाला बन जाए तो मुकाबला फिर से कमबैक हो सकता है, क्योंकि क्रिकेट है, क्रिकेट के बारे में पहले बात करना काफी मुश्किल मैदान पर हमेशा होता है। बड़ा शॉट इस बार ओवर पिच गेंद मिली, आड़े बल्ले से एक बहुत ही गजब का शॉट, गेंद निकलते हुए मिड विकेट बाउंड्री के ऊपर से छह रन के लिए। सर थोड़े से शॉट ने आशाओं के किरणों को मैं तो कहूंगा जगा दी मैच में। स्कोर इन छह रन के साथ से बढ़ता हुआ सर अड़तीस रन तो अभी भी चाहिए लगभग जो कि मैच को जीतने के लिए बावन रन, 52, 12 बॉल्स।
नाइक सर, जो गेंदबाज थे रुजार, वो गेंदबाज की एक्शन आपने देखी, ऐसे लग रहा है कि अगर कोई लाइव के जरिए इस गेंदबाज को देख रहे तो ऐसे लग रहा है कि विकेट कीपर की भूमिका में है और उसके बाद स्टांस लेते हैं। क्या गजब का उनका तरीका है यहाँ पर, बहुत ही खूबसूरत और लुभावना।
बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल आपने ठीक कहा। वैसे हम बीच में प्रसाद सर के साथ चर्चा भी कर रहे थे आपके साथ, जो जेडी आखिर में जेडी की गेंदबाजी में आवाज सुनाती है। सर ऐसा एक गेंदबाज है पेडने में जो कि ध्रुव क्रिकेट टीम की ओर से खेलता है, सागर मोरजकर। चार पांच कदमों का रनम और आखिर में जो उसके मुंह से भी बिल्कुल आपने सही कहा था जो कि इस तरह से आवाज आती है। तो चलिए मैदान पर एक बार फिर से सामने से नया ओवर अपने बॉलिंग मार्क पर, और वो काफी अच्छे गेंदबाजी भी है। हमारे कृष्णा बिल्कुल जानकारी दे रहे हैं। अखिल परब हमारे और एक स्कोरर है, हमेशा क्रिकेट के बारे में बहुत बहुत जानकारी देते हैं अखिल परब। नया ओवर, चार ओवर का खेल समाप्त हुआ, अड़तीस रन स्कोर बोर्ड पर। आने वाले अगले चार ओवर का खेल बाकी, चाहिए मैच को जीतने के लिए बावन रन, और देखना होगा क्या होता है मैदान पर। अनिकेत नाइक जो कि बॉलिंग मार्क पर शुरुआत की थी चौदह रन बल्लेबाजी में, आगे निकले बड़े शॉट के लिए, गेंद ऑफ स्टंप से बाहर, वाइड बॉल का इशारा इस संगेम प्रीमियर लीग में। सुजीत राणे, राजेंद्र दाभोलकर और अभिजीत तड़ेकर ये त्रिमूर्ति इस टूर्नामेंट के साथ जुड़ चुकी है मैदान पर। आगे निकले बड़े शॉट के लिए, एक हल्का सा अपील, लेकिन उत्साह था, उम्मीद बहुत कम थी इस अपील में। पिछले साल सर सिद्धेश घाड़ी जो अंपायर थे वो भी मैच को देख रहे हैं, ढेर सारी शुभकामनाएं उन्होंने भी भेजी है। बिल्कुल सिद्धेश, आपके भी याद हमें कमेंट्री बॉक्स में जरूर इस मैदान पर।
नाइक सर, इस अपील में कुछ अलग देखा हमने। ये अपील न गेंदबाज की ओर से की गई थी न विकेट कीपर की ओर से की गई थी, जो थर्डमैन में खिलाड़ी फाइन लेग में वहां से की गई थी।
बिल्कुल बिल्कुल, बड़ा शॉट इस बार हाफ वाले पर लेकर डाउन the ground थोड़ा सा आगे निकले, लॉन्ग ऑफ बाउंड्री पर फील्डर, एक रन और एक ही रन जो कि संतुष्ट हुए दोनों बल्लेबाज।
सनशाइन क्रिकेटर के सभी जो कि मेंबर है सर ना, पिछले मेरे ख्याल से जब गणपति का जो कि उत्सव समाप्त होता है तो जुड़ जाते हैं इस टूर्नामेंट के लिए, क्योंकि इतना बड़ा आयोजन नियोजन बात आसान नहीं रहेगी मैदान पर। इस बार बैकफुट पर जाकर गेंद को ड्राइव किया, कवर पॉइंट लगभग जो कि फील्डर गेंद को उठाते फील्ड करते और रन के लिए बिल्कुल नहीं निकले। ओवर मैच का पांचवा चल रहा है। इस ओवर के बाद आखिरी ओवर लीग का फॉर्मेट है Sanguem premier league. Right arm over the wicket Aniket. इस बार ऑफ साइड की छोड़कर निकले गेंद ऑन साइड पर खेलना चाहते थे, गेंद बल्ले में फिर से कोई संपर्क नहीं। दो बल्लेबाज मैदान पर एक चौका एक छक्का लगाते हुए रामा ग्यारह पर अपने व्यक्तिगत नॉन स्ट्राइकर एंड पर रूपेश झोरे। इस बार चेंज ऑफ पेस गति में परिवर्तन, गेंद जाके सीधी पैरों पे टकराई, फिर से एक बड़ा शॉट मिड विकेट पर खेलना चाहते थे लेकिन गेंद बल्ले में कोई संपर्क नहीं रहा। 21 रन बनाए कमलाकर, वो एकमात्र बल्लेबाज उनके साथ बाकी बल्लेबाजी उतनी जो कि अच्छी नहीं देखने को मिली। दो चौके एक छक्का लगाया जो कि कमलाकर गावड़े ने अपने बल्लेबाजी में। फिलहाल अनिकेत नाइक एक बार फिर से अपने बॉलिंग मार्क पर। ओवर पांचवा मैच का चलता हुआ मैदान पर। इस बार बैकफुट पर जाकर खेला गेंद को, सिंगल बनेगा, देखना होगा दूसरे के लिए प्रयास होता है या नहीं। स्क्वायर लेग बाउंड्री से फील्डर और फिर से एक रन स्कोर के खाते में। आने वाला मैच होगा अजमी टाइगर ठाणे और गुमटेश्वर मडगांव, इन दो टीमों के बीच में। खेल चार ओवर पांच ओवर का समाप्त हुआ और पांच ओवर समाप्ति के बाद टोटल स्कोर बोर्ड पर इकतालीस रन, तो उनचास रन चाहिए लगभग। सर काफी मुश्किल लग रहा है मैच।
सर अभी यहाँ पर नाइक सर मैं बताऊंगा मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन है और ये केवल रस्म निभाई जाएगी आप, क्योंकि जिस तरह से छह गेंदे बचे, छह गेंद में आप छह छक्के भी लगाएंगे तो छत्तीस बनेंगे लेकिन उनतालीस नहीं बनेंगे यहाँ पर। और जिस प्रकार विकेटें गिरी, डॉट गेंदे फेंकी, बल्लेबाज का आत्मविश्वास बढ़ता ही गया और गेंदबाज का आत्मविश्वास बढ़ता गया और बल्लेबाज को दबाव में लाने के लिए बिल्कुल आसानी हुई गेंदबाजों को।
बिल्कुल बिल्कुल सर, जो क्योंकि पिछले ओवर में देखा सिंगल नहीं ले रहे थे तो शायद उन्होंने भी मैच थोड़ा सा शायद जो कि ढीला कर गया, मन में सोचा होगा कि अब मुश्किल हो रहा है, लेकिन देखना होगा अंतिम ओवर का खेल, छह गेंदे और मैच को जीतने के लिए उनचास रन। अजमेर टाइगर ठाणे और गोमटेश्वर मडगांव। वाइड बॉल का इशारा, एक रन मिल गया स्कोर के खाते में। इस एक रन के साथ से स्कोर आगे निकला 42। और आइए please Ajmer tiger Thane captain commentary box से संपर्क करें। अजमेर टाइगर ओवर पिच गेंद, एक बड़ा शॉट बल्ले के बीचों बीच, लॉन्ग ऑन बाउंड्री पर फील्डर के हाथों में गेंद सीधी और इसी बीच कैच वहां पर निश्चित रूप से गेंद छूटी और दो रन बन गए स्कोर के खाते में। प्रसाद सर, अगले मैच का टॉस हो चुका है। गुमटेश्वर मडगांव टॉस जीतकर फील्डिंग कर रही है। एक बहुत ही अच्छी टीम है गुमटेश्वर मडगांव क्रिकेट टीम, कई सालों से कई प्रतियोगिता में, और उन्हीं के साथ अजमेर टाइगर ठाणे, क्या जो कि पहला मैच रहा था। छोटी गेंद इस बार खेला गेंद को इस बार ऑन साइड पर, निश्चित रूप से ये बड़ा शॉट तो जरूर लगेगा, लेकिन थोड़ी सी देरी हो चुकी है मैदान पर। तो दूसरे मैच के लिए अजमेर टाइगर ठाणे के लिए काफी निर्णायक मैच होगा, क्योंकि पहला मैच जागृति इलेवन के साथ रहा था, हार चुकी थी अजमेर टाइगर, तो उनके लिए ये काफी महत्वपूर्ण मैच रहेगा। और सामने मुकाबला बहुत अच्छी टीम है, ठाणे की टीम है अजमेर टाइगर। अच्छा क्रिकेट पहले मैच में बहुत बेहतरीन क्रिकेट देखने को मिला। आखिरी ओवर का खेल मैदान पर फेलिक्स क्रूज जो कि गेंदबाजी कर रहे हैं। और मच्छिंद्र सर, मैं तो कहूंगा आपकी अगर बात मुंह की तो औपचारिकता मैच में चल रही है, क्योंकि काफी मुश्किल है, देखना होगा। एक रन के लिए निकले, जोरदार अपील, सामने बिल्कुल पा, पा गए विकेटों के, और, और एक सफलता इसी के साथ, तो विकेट नंबर पांचवा वापस निकलता हुआ। टारगेट नब्बे रन का था, लेकिन उसके सामने एकमात्र बल्लेबाज कमलाकर गावड़े जो इक्कीस रन बनाए, लेकिन बाकी के बल्लेबाज एक के बाद एक आउट होकर मैदान से बाहर। अंतिम ओवर फेलिक्स क्रूज एक सफलता हासिल करते हुए अपने गेंदबाजी पर, और एक नए बल्लेबाज मैदान पर निकलते हुए कमलाकर के साथ दूसरे बल्लेबाज जिन्होंने दो चौके और एक छक्का लगाया इस मैच में, वो बल्लेबाज जो कि आउट होकर वापस एलबीडब्ल्यू फेलिक्स क्रूज की गेंदबाजी पर, और नए बल्लेबाज धीरे धीरे मैदान पर दत्तराज, दत्तराज यानी आज मच्छिंद्र सर दत्त जयंती, श्री गुरुदेव दत्त, और दत्तराज जो कि नए बल्लेबाज मैदान पर। मैच लगभग सामने दर्शकों के सामने नतीजा आ चुका है, क्या होगा इस मैदान पर इस मैच में। फिलहाल अगले मैच के साथ जुड़ जाएंगे एक बार फिर से, जो कि एक बहुत ही बेहतरीन मीठी आवाज प्रसाद पर परब के साथ जो मैच अजमेर टाइगर ठाणे और गुमटेश्वर मडगांव इन दो टीमों के बीच में खेला जाएगा। ओवर पिच गेंद इस बार लॉफ्ट किया गेंद को, देखना होगा फील्डर गेंद के नीचे, एक्स्ट्रा कवर से निकले, लंबी दौड़ लगाई, उस कैच को पकड़ा और इसी के साथ और एक विकेट जो कि वापस निकलता हुआ।
नहीं सिर्फ पहला मुकाबला कड़ा रहा, अंतिम ओवर तक जूझता रहा, लेकिन ये मुकाबला एक तरफा रहा। तो दर्शक अब नए मुकाबले की तलाश करेंगे, आने वाले अगले मुकाबले से काफी उम्मीद रहेगी दर्शकों को, और हम भी चाहते हैं कि मुकाबला कड़ा हो, संघर्ष भरा हो, तब मजा आता है।
बिल्कुल बिल्कुल, पहला मैच काफी कांटे का तगड़ा मैच रहा। ये थोड़ा सा, थोड़ा सा तो क्या मैं तो कहूंगा एक तरफी थोड़ा सा मैच रहा, बल्लेबाजों ने प्रतिकार नहीं किया और सामने से सर टोटल भी बड़ा होगा, छह ओवर में नब्बे बने तो थोड़ा लंबा सफर रहा।
और गेंदबाजी भी काफी अजीम और शान रही यहाँ पर, नफीतुरी गेंदबाजी रही, बैलेंस गेंदबाजी रही, और जिस तरह से गेंदबाजों ने अटैक किया बहुत ही बढ़िया रहा यहाँ पर।
बिल्कुल सर, सामने नए बल्लेबाज दत्तराज शेळके और सामने निकले, इस बार आगे निकले हाफ वाले पर लेकर बहुत ही बेहतरीन शॉट, मिड ऑफ और लॉन्ग ऑफ के लगभग एक्स्ट्रा कवर और मिड ऑफ के बीच में से गेंद चली गई बाउंड्री लाइन को पार करते हुए चार रन के लिए। बड़ी देर के बाद चार रन स्कोर के खाते में और इन चार रन के साथ से स्कोर पचास रन पूरे होते हुए बावन, बावन रन छह विकेट पर, बावन, बावन छह विकेट पर। तो इसी के साथ ये मैच समाप्त हुआ, छह ओवर का खेल समाप्त हुआ। एक बड़ी जीत इस मैच में हासिल करते हुए ले चलेंगे man of the match Machhindra Patil आपके साथ मैन ऑफ the match के साथ जो कि चर्चा भी होगी जो कि प्रेजेंटेशन बॉक्स में, और उनके साथ जो कि एक बार फिर से जुड़ जाएंगे हमारे और एक बेहतरीन कमेंटेटर हमारे दोस्त मीठी आवाज मराठी की प्रसाद परब, जो कि एक बार फिर से जुड़ जाएंगे हमारे साथ कमेंट्री बॉक्स में से। आइए प्रसाद सर, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत। हमारे कई दोस्त मैच को देख रहे हैं, उनमें से शशिकांत पैंगणकर वो भी मैच देख रहे हैं, दीप आरोंदेकर वो भी मैच को देख रहे हैं। अ, दोस्तों मुंबई से हमारे भाई विवेक नाइक, संदीप नाइक ये भी मैच को देख रहे हैं, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। आइए जुड़ जाते हैं अगले मैच के लिए, उससे पहले मैन ऑफ the match और इस मैच का man of the match Anish Naik, इस मैच का मैन ऑफ the match. गेंदबाजी का विश्लेषण उनका, दो ओवर कोई मेडन नहीं, पांच रन और तीन विकेट। दो ओवर कोई मेडन नहीं, पांच रन तीन विकेट, एक बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी अनिश नाइक इस मैच का मैन ऑफ the match. चलिए।
तो आइए मैन ऑफ the match का अवार्ड देंगे हम उदय जी नाइक साहब से। काफी कड़ा परिश्रम किया उन्हें प्रतियोगिता के लिए आने पिछले चौदह सालों से और इस साल में भी। आइए सर जी, और मैं गुजारिश करूंगा आइए अनीश नाइक, चेहरे पर मुस्कान, क्या है बात है, सफलता बयान कर रही है मुस्कान उनके चेहरे पर। बहुत ही शानदार गेंदबाजी हमसे जुड़ जाएंगे यहाँ पर। स्वागत है आपका। मैन ऑफ द मैच का अवार्ड यहाँ बताएंगे आपको, दस ग्राम चांदी का ये सिक्का दिया जाएगा आपको।
आइए सर जी, नाइक सर से गुजारिश करेंगे कि मैन ऑफ the match का खिताब आपके शुभ हाथों से दे। अनिश नाइक अच्छी गेंदबाज, जहरीली गेंदबाजी, उनसे भी हम चर्चा करेंगे, इस विकेट के बारे में भी चर्चा करेंगे, इस प्रतियोगिता के बारे में भी चर्चा करेंगे और उनका प्रदर्शन किस प्रकार रहा ये भी इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। आइए नाइक सर, आपके शुभ हाथों से मैन ऑफ द मैच का ये अवार्ड यानी कि 10 ग्राम ये चांदी का सिक्का देकर उनको नवाजेंगे। चेहरे पर मुस्कान है क्योंकि जीत उनके चेहरे पर सफलता बयान कर रही है। क्यों ना करे, जहरीली गेंदबाजी कही नफीतुली और बैलेंस गेंदबाजी रही और बल्लेबाज को यहाँ पर बड़ा हिट लगाने का कोई भी मौका नहीं दिया। नाइक सर के शुभ हाथों से ये किताब दिया जा रहा है उनको। अनिश नाइक, ये देखिए उनका सम्मान करते हुए। अनिश से हम चर्चा भी करेंगे, हमारे पास फिलहाल थोड़ा सा समय है। बहुत बहुत शुक्रिया नाइक सर जी, कड़ी मेहनत रही इस प्रतियोगिता के सफलता के पीछे। आइए Anish, first of all congratulation. Anish, क्या कहेंगे, किस प्रकार रहा आपका अनुभव, विकेट के बारे में क्या बताएंगे, जिस प्रकार आपकी गेंदबाजी जहरीली रही?
विकेट बहुत अच्छा है, बॉलिंग के लिए तो बहुत अच्छा है और हमारे सब।